नमस्ते, देखते हैं, आज जो यह फूल मून है, क्या है आपकी पॉरसन की करन्ट फिलिंग, क्या कुछ एनरजी आपर चेंज हुई है, देखते हैं, ओके, ओके, तो यहाँ पर कुछ लोग ऐसे भी है कि बिल्कुल भी नो कॉंटक में हो आप, बिल्कुल भी कोई कॉंटक न लगता है कि आपने कोई डिसिजन गलत लिए है इस रिष्टे में, वो हर किसी के लिए वो जो डिसिजन होते हैं, वो अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन जाधातर मुझे आपके एनरजारी कि आपको पच्थावा है, किसी फैसले को लेकर, जब तक देखा जाए आपके पॉर इस इंसान ने इस रिष्टे को लेकर पास्ट में बहुत कुछ प्लानिंग किया था, वो चाहे इस रिष्टे में आगे बढ़ने के बारे में हो, चाहे शाधी के बारे में हो, जो कुछ भी आपको सपने दिखाए हो, वो उन सपनों को पूरा करने के बारे में हो, सब कुछ धरा का धरा रहे गया, कुछ भी उनके मनजे से घटित नहीं हो रहा इस रिष्टे में और इस बात से ये इनसान आज बड़ा हैरान है, बड़ा परिशान है उसको दुख है इस बात का कि उसके मन जैसी कोई भी बात घटित क्यों नहीं हो रही है ये इंसान आपको मिलने की चाहत में इतना ज़दा तड़प रहा है और आज इस इंसान की जो feeling से बहुत ही sad मुझे दिखा दिले बहुत ज़दा sad कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी है कि अच्छानक आपको इस इंसान के बार में कुछ पता चल सकता है चाहे वो दोस्तों के थूप पता चले आपको चाही इंसान कुछ आपको खुद होकर बताए लेकिन ऐसा कोई सच आपके सामने आ सकता है जो आपने कभी उम्मीद भी नहीं की होगी जरूर नहीं कि वो सच कोई कड़वा सच हो अच्छी बाद भी हो सकती है लेकिन कोई सच आपके सामने आ सकता है कोई राज आपके सामने आ सकता है हर बात हर किसे के साथ तो resonate नहीं हो कि जनरल रिडिंग है लेकिन जो यहाँ पर आया है मैं बताऊंगी कि बहुत लोग यहाँ पर ऐसे कि कुछ सच्चाई आपके सामने आ सकती है आज दिन भर रही आपके person की बाद तो ये इंसान बड़ा ही emotional हो रहा आपके लिए बहुत emotional और attraction तो हचसे जादा हो रहा है इस इंसान को, ये चाहता ही नहीं है आपसे दूर रहना, लेकिन कोई मजबूरी है कोई परिशानी है कि इस इंसान को आपसे दूर रहना पड़ रहा है आपके person को ऐसा लगता है कि ये जो इंसान है ठीक है, वो इस रिष्टे में जो आगे बढ़ना चाहता है और जैसे कि हालात साथ ना दे रहे हो या आप दोनों के बीच में जो मुटाव चल रहते हैं अब तक वो साथ ना दे रहे हो, देखो कैसे यहाँ पर कुछ लोग यफ नाम से शुरू हो सकता है उनका नाम या के से शुरू हो सकता है यहाँ पर यल बना है यम बना है, यहाँ पर बी अक्षर भी बना है, यहाँ पर सी बना है यहाँ पर यल बना है, नमबर 7 भी बना है, नमबर 2, 27 भी है, 3 नमबर है, 23, ओके, तो कुछ लोग के लिए यहाँ पर अच्छानक कोई सच आपके सामने आने वाला है, और आपके परसन बड़े ही sad mood में है, और जो कुछ भी past में हुआ है, वो तडप रहे हैं, आपका बहुत black energy है guys, बहुत black, यह अंसान negative सोच में जा रहा है, और बहुत लोग यहाँ आपर ऐसी के इस रिष्टे पर किसी की बुरी नजर है, वो किसी की भी हो सकती है, कोई नहीं चाहता, बिल्कुल नहीं चाहता कोई कि आप दोनों एक हो, वो कोई भी अंसान हो सकता है, बहुत ही black energy है आप आप आचुकी है, और guys आपके person को एक पल में ऐसा लगता है कि कुछ ठीक होगा नहीं, और दूसरे ही पल में इसको लगता है कि मुझे तो उसकी तरफ जाना है, हर हाल में जाना है, तो यह जो energy है आपके person की है, स्याड तो वो बहुत जादा है, लेकिन आपके तरफ आने की तयारी भी उतनी ही जादा है, तडप रहे हैं, सिसक रहे हैं, आप आवाज सुन रहे हो, कैसी कैसी आवाज यहाँ पर आपको सुनाई दे रही है, ये इनसान तडप रहा है आपके लिए, ये इनसान आपसे दूर नहीं रहना चाहता, इस इंसान को ऐसा, oh my god, बहुत, बहुत black energy है, बहुत जादा Guys, किसी की बुरी नजर या तो आपको लगी है, या इस रिष्चे पर लगी है और ये इंसान इतना ज़दा तडपता है आपके लिए कि वो, मतलब ये शब्दों में बयान नहीं हो सकता इस इंसान ने कभी भी नहीं चाहता कि वो आपसे दूर हो, लेकिन ये जो black energy यहाँ पर आई है किसी की बुरी नजर लगने का ये हो सकता है, जो कुछ हुआ है आप दोनों के बीच में, जो जगड़े हुए है मैं आपको दिखा दूँगे आखर में कितना black है यहाँ पर, बहुत ही जदा black energy आई है पहली बार, पहली बार यहाँ पर इतनी black energy है, इस रिष्टे पर कोई black magic, अगर आप मानते हो इस बात को तो ऐसे भी बहुत जदा chances है कि किसी ने कुछ ऐसा कर दिया कि यह रिष्टा बच ना पाए, किसी ने कुछ ऐसा कर दिया कि अंसान आपके तरफ आ ना पाए और इस इंसान को वो तकलीफ हो रही है, आपके तरफ आने की जजबात है इसके, आपके तरफ आने के लिए इनसान तडबता है और वो जो black energy है इसको रोकती है बहुत जादा इस रिष्टे में किसी की बुरी नजर है और बहुत चांसे से कि आप दोनों के बीच में किसी और नहीं जगड़े लगाने की कोशिश की हो क्योंकि किसी की बुरी नजर लगातार इस रिष्टे पर थी आज भी है और ये अनसान जो है इसके मन में फिर उसकी बज़े से बहुत negative खैलाते है इतने negativity यहाँ पर भरी है guys कुछ लोगों का आज दिल तूट सकता है कैसे दिल तूट सकता है जैसे कि मैंने starting में भी आपको वोला कि कोई सच आपके सामने आ सकता है और यहाँ पर जो black energy इतनी जादा आ रही है तो आपको कोई ऐसी वारता भी मिल सकती है कि जिसके बाद आप अंदर से तूट जाओ आपका मतलब प्यार परसे जैसे विश्वास उट जाए कुछ लोगों आपर ऐसे भी है कि कोई ऐसी news आपको आसकती कि दिल चूर-चूर हो सकता है वो कुछ भी हो सकता है हर किसी के लिए अलग-अलग बात हो सकती है किसी के लिए ऐसा हो सकता कि वो इंसान इस रिश्टी में आगे तो बढ़ना चाहता है लेकिन बहृत सार औप्स्टेकल्स है वो कुछ नहीं कर पाएगा ऐसा कुछ भी, कुछ ना कुछ हर किसी के लिए अलग बात होगी लेकिन कुछ लोग के लिए ये बात दिल तूटने वाली भी हो सकती है इतनी जदा निगेटिव एनर्जी हापर है और ये इंसान तरबता तो है आपके लिए इसके दिल में प्यार भी है आपके लिए लेकिन इंसान जैसे के इसके हाथ बंदे हुई है जैसे के इसके आखों पर पट्टी बंदी है इसको कुछ दिखाई नहीं देता है और आपके तरफ आने की चाहत को भी इंसान रोक नहीं पाता है एक तरफ आपके आने की चाहत है जो इस इंसान को रुला देती है एक तरफ निगटिव एनरजी है जो इस इंसान को कंट्रोल कर लेती है रोक लेती है ओ माई गाड बहुत ही हेवी एनरजी है काई से आपर बहुत ही हेवी एनरजी है पास्ट के एनर्जी से जैसे दैसे अंसान निकलना चाहता है बाहर, लेकिन न वो खुद को उस पास्ट के एनर्जी से निकाल पा रहा है, न वो इस रिष्टे में एक न्यू बिगनिंग कर पा रहा है, और इस बास से इस इनसान को खुद बहुत तकलीफ हो रही है, जितनी त आपके बारे में सोचता है कि उच्छो ही मत, और आज भी इस वक्त भी एंसान बहुत ही जदा तड़ प्राब के लिए, और वो एंसान चाहता है कि वो आपसे कम से कम आपसे बात कर ले, दिल को हलका करे, दिल में जो दर्द है, जो जजबात है, वो हलका करे, अपने आप को य उसको लगता है जैसे उसने खुद को ही हो दिया है, मैं आपको दिखा देती है कि यहापर कितनी ब्लाक एनरजी है, आप खुद हैरान हो जाओगे, देख लो, आपका विश्वास नहीं होगा, कितनी ब्लाक एनरजी है, आप खुद देख लो, किसी की बुरी नजर ने इस रि बहुत प्यार करता है लेकिन black energy है evil eye जो कुछ आप समझो black magic अगर आप विश्वास मानते हो इन बातों पर तो ये सब कुछ यहाँ पर घटित हो रहा है देखो कितनी जल गई है कितना black है यहाँ पर और यही यही बहुत बड़ी बजह है कि इनसान ना कोई decision ले पाता है आपक पुल्मून है और पहली बार इतनी black energy हाँ पर आई है यह आप खुद मैसूस कर रहे हो कि कितनी energy change होती है oh my god guys थोड़ा सा उधन रहो अगर ऐसी कोई आपको कोई कही से news मिलती है तो आपने आपको शान्त रखो भगवान आपके साथ है angel आपके साथ है कुछ नहीं होगा ड आप त्यारों से जान लेते हैं क्या है आपके पर्सन की feelings क्या कुछ एनर्जी है देखते हैं कुछ लोग यहाँ पर देखो मैंने क्या बोला था कि कोई ऐसी मैंने candle wax में आपको बोला कि या तो किसी के तुरू आपको कोई ऐसी bad news मिल सकती है जिससे आपका दिल तूट सकता है इस इंसान को लेकर इस रिष्टे को लेकर कुछ ऐसा घड़ित हो सकता है कि जिसके बाद आपको ऐसा लगे कि आपके साथ तो यह विश्वाजगात हुआ है और same energy हापर है यह है eight of wands call message receive हो सकता है जरूर नहीं कि वो आपके person की तरफ से ही हो वो किसी friend का भी हो सकता है जो आपको आपके रिष्टे के बारे में ही बताए कि आपके साथ विश्वाजगात हुआ है ऐसा आपको लगे ऐसा आपको लगे कि यह तो मेरे पेट में जैसे खंजर खोब दिया है इस इंसान ने या तो ऐसी जैसे की यहापर देखो कितनी black energy जैसे की यहापर आई है तो कु रहना है, कोई सच्चा ही सामने आएगी, ऐसा भी हो सकता है, या कोई जूट आपके दिमाग में भरने की कोशिश करके, आपको इस इंसान से अलग करने की कोशिश कर सकता है, जैसे कि इस रिष्टे पर किसी की बुरी नजर है, तो 8 of Wands, बहुत लोग को call message रिष्टी होने वा balance करो, संभालो, भगवान के ऊपर छोड़ दो, ठीक है, 5 of Swords, Libra, Aquarius, Gemini, 8 of Wands, Aries, Leo, Sagittus, 9 of Pentacles, आपको ऐसा भी लग सकता है, कि ये जो इनसान है, वो सिर्फ अपने फाइदे की बात क्यों करता है, और आपके person को भी ऐसा फील हो सकता है, कि यार वो क्यों सिर्फ अपने ब ऐसी नहीं थी, ऐसी कुछ निगेटिव ख्याल से ये एनसान आज घिर सकता है, और 9 of Pentacles की जो एनरजी है, कुछ लोग के लिए मैं बता दू कि एनसान पैसा पैसा करेगा, ठीक है, इस इनसान को ऐसा लगेगा, कि यार मुझे अपने फाइनस पर काम करना चाहिए, मुझे जब मैं अपने फाइनस में अच्छा ग्रो कर जाओ, तब मुझे उसकी तरफ जाना चाहिए, ऐसे भी खयाल इस इनसान के मन में आज दिन भर आ सकते हैं, नाईना Pentacles के नरजी है, ये परसन आपके फोटोस देखकर बहुत ही जादा आकरशित भी हो सकते हैं, राशी टोरस तो Capricorn, The Star, अपने आपको हील करने की कोशिश आपको भी करनी है, जैसे कमी ने बोला, और ये अनसान भी खुद को हील करने की पूरी कोशिश आज करेगा, क्योंकि ये अनसान भी पूरी निगटिव एनेटर से भर जाएगा, कैस मुझे लगता है कि थोड़ा बच के रहना है आपको, अलर्ट रहना है थोड़ा, किसी की बात में आपको बिल्कुल भी नहीं आना है, लवर्स, प्यार है इस रिष्टे में, आज आपके परसन इस वक्त भी बहुत एमोश्चरी फील कर रहे हैं, और आज दिन भर भी एनरजी ऐसी ही रहेगी, कि मैं उससे सच्चा प आपके साथ रहना चाहते हैं, लेकिन क्या करें, उनकी कोई मजबूरिया है, तो आपकी परसन इसा लगेगा कि बस भाग कर चला जाए आपके पास और आपको गले से लगाए, लेकिन वो ये कुछ कर नहीं पाएगा, जेमिनाई के एनरजी है, ये इनसान आपसे बहुत प् इसके पास अगर उप्शन है, और बहुत चांसे से कि इनकी मदर या इनका परिवार उप्शन हो सकता है, जिनकी बज़े से आप दुनों के बीच में जगड़े भी हुए है पास्ट में, या जैसे कि मैंने बार बार आपको बताया कि कोई तीसरा ही है, और देखो मून के ए इस इनसान को ऐसा लगता है कि इस रिष्ट में आगे तो बढ़ना है, लेकिन बहुत बड़ी रिस्क है, और यहाँ पर भी देखो, दिमून के एनरजी के आब अबतारी कि किसी की बुरी नजर है, किसी की काली नजर है यहाँ पर और उपर से जगड़े लगाने की कोशिश आप दोनों के बीच में अकसर कोई न कोई करता आया है, या आपके मन में जगड़े लगाने की कोशिश भी ना करे वो इनसान तो आपके मन में उस इनसान के प्रती जहर गोलना, उस इनसान के मन में आपके प्रती जहर गोलना, कि यार वो तो तो तुम्हारे लिए सही नही तो यह अंसान कुछ द्विधा परिस्ती लैक अप्लियरटी आज दिन भर रहने वाली है तो यह कुछ एनरजी आज दिन भर की आई है फुल मून की ओके तो यह बात है अब देखते इस डेक्स से क्या कुछ एनरजी आती है इस इंसान को ऐसा फिल होगा कि आप बाते छुपाते हो ठीक है और आपने उनको बहुत कुछ बाते अब यह उनके खयाल है कि उनको ऐसा लगेगा कि आप तो कुछ सच्चा ही दिखाते ही नहीं हो आप सोचते क्या हो आपके दिमाग में क्या चलता है आपके दिल में क्या चलता है इस इंसान को पता भी नहीं चलता फूल मून के एनर्जी कर रही है और काड भी फूल मून का ही आया है उस इंसान को ऐसा लगता है कि आप थोड़े अपने आटिटूड में जीते हो, अपने घमंड में रहते हो, शोप करते हो, ठीक है, फुल मून इन लियो, उस इंसान को लगता है कि आपका ये जो घमंड है, उसकी बज़े से रिष्टा खराब हुआ है, या वाइस वर्सा भी ह हो सकता है कि इस इंसान के अंदर बहुत घमंड है, इसकी बज़े से रिष्टा खराब हुआ है, दोनों काड़ फुल मून के हैं, और देखते हैं, वापस या पर फुल मून है, गाइस, मैं बता दू आपको, कि जैसे मैंने एक एंडल वैक्स में भी बोला था, कि कुछ गल बहुत बड़ी बात है, यहाँ पर कि फुल मून के अनरजी हम जिक कर रहे हैं, और सारे के सारे काड़ फुल मून क्या है, तो यहाँ पर मैं बता दू कि जो आपके रिष्टे में जो भी गलस फैमिया हुई है, या तो वो आज बहुत ज़दा बढ़ जाएंगी, यह लोग के लिए यह रेजनाट होगा कि यह गलस फैमिया बढ़ती चले जाएगी, और बॉटम में है न्यू मून का काड़, यू एन यूर लववन आर सेफ, न्यू मून तक बहुत लोग यहाँ पर ऐसे भी है कि न्यू मून तक इस इंसान के साथ आपकी बात हो सकती है, और जो दोनों सेफ हो जाओगे, अगले पंधरा दिन तक यह असर, मैं आपको दिखा दो, अगले पंधरा दिन तक यह जो असर है, वो धीरे धीरे खतम हो जाएगा, यह जो ब्लाक, और पंधरा दिन के बाद आप दोनों भी सेफ हो जाओगे, और इस रिष्टे में बहुत कुछ आगे चेंजिस हो सकते हैं, अभी के जो एनरजी है, तो बहुत ही मुझे आपके परसन द्वीधा परिसिते में हैं, परेशान है, नाराज है, दुखी है आपसे दूर रहकर, वो दूर रहना नहीं चाहते हैं, उसके बावज़त भी दूर हैं, तो यह सब कुछ बात है यहा पैंटकल्स का, और मैन हल्डिंग कोईन, फाइनाशल प्रोब्लेम की बज़़ से भी बहुत दिक्कत का सामना इस रिष्टे में करना पड़ा है, और आज भी इनसान पैसो के बार में ही सोच रहा है, या तो यह इनसान जो पैसा पैसा कर रहा था, उसमें से बाहर निकलना चाहता है, अपने प्यार के उपर फोकस करना चाहता है, या तो यह इनसान पैसा कमाना चाहता है, रोकड़ा कमाना चाहता है, इसलिए आपसे दूर है, राशी है टोरस वर वो, क्या प्रिपान, नमबर 4, नमबर 3 खास हो सकते हैं, आपकी परसन की चक्रास भी तो डिस बैल करता है प्यार बहुत करता है जो फोकस है बार बार हटता रहता है यह जो इनसान है इसको बोलने का डर होता है गाइस बात करने का डर होता है इसको इसके मन में फियर है कि मैं बात करूंगा तो ऐसे हो जाएगा वैसे हो जाएगा प्रॉब्लिम हो जाएगी इसको डर लगता ह और क्या है एक्षन मुझे नहीं लगता कि आज इस वक्त ये एंसान कोई भी आक्षन लेने के मूड में है बस सोचे जा रहा है और पागलों की तरह बहुत सोचे जा रहा है और टेंशन लेता जा रहा है और देखो और को कि आज जो तारीक है वो सत्रा है एक्षन का काड़ा है रिवर्स आया है तो मुझे नहीं लगता कि आज दिन भर ये एंसान आपके तरफ आएगा या आपको कोई कमिट्मेंट देगा हाँ कॉल मैसेस के उबर बात हो सकती है लेकिन मैं ये नहीं कहूंगी कि कमिट्मेंट मिल स सकता है लेकिन कुछ लोकिल जैसे कि मैंने बोला कि कुछ गलत बाते पता चल सकते कोई सच सामने आ सकता है तो आक्षन रिवर्स आ चुका है तो कोई उम्मीद मत रखेगा कि आप आज इस इंसान के तरफ से आपके लिए कोई आक्षन आ सकता है ऐसी उम्मीद यहाँ पर त सकती है आज और रगातर आपके बार में ओवर थिंकिंग करेगा और इस रिष्टे से जो कुछ भी पॉजिटिव चीज़े है वो जैसे कि इस अंसान के दिमाग में आएगी ही नहीं सिर्फ निगटिव चीज़े इस अंसान के उपर असर करेगी और निगटिव ही बाते चलती रहेगी तो ये अंसान आज दिन भर बहुत ही जदा इंजाइटी फिल करेगा परिशान रहेगा स्याड रहेगा ठीक है और देखते हैं इंजल आपसे कहते हैं कि जो कुछ भी आज ये परिशानी है ये जो दिक्कत का सामना आप दोनों भी कर रहे हो तो अब इसमें से कुछ अच्छा ही होगा ठीक है आप फिकर मत करो जो भी होगा आपके भले के लिए होगा ऐसे इंजल आपको कहना चाहते हैं विदिन दा नेक्स फ्यू विक्स आने वाले कुछ हपतों के अंदर आप देखोगे कि सब कुछ चेंज होने वाला है और यहाँ पर भी देखो न्यू मून का काड है यू और लववन आर सेफ तो न्यू मून तक बहुत कुछ चेंज इस रिष्टे में घटित होने वाल है ठीक है ऐसी अनरजी यहाँ पर अभी आई है और मेडिटेशन आपको मेडिटेशन करना जरूरी है जब तक आप मेडिटेशन स्टार्ट नहीं करोगे आपके सवालों के जवाब भी नहीं मिलेंगे जितना जदा आप अपने अंदर जाओगे उतने ही सवालों के जवाब आ I hope आपको reading पसना आई हो, like, share and subscribe, मिलते अगले वीडियो में, तब तक के लिए, bye.